Student, myself Rekha Yadav, I am your English teacher. तो सभी अपनी इंग्लिश की बुक निकालेंगे। This is the front page of our English book. Okay, next हम फर्स्ट चैप्टर पर आ रहे हैं। चैप्टर फर्स्ट निकालेंगे सभी स्टूडेंट्स। तो चैप्टर फर्स्ट हमने निकाल लिया है। इसका नेम है the name of first chapter, let's sing and play. चलो गाते हैं और खेलते हैं। क्या नाम हुआ चैप्टर का? Let's sing and play. चलो गाते हैं और खेलते हैं। सिंग मीनिंग होता है गाना और प्ले यानी खेलना। ओके, और लेट्स किस लिए यूज़ किया जाता है कि जो भी वर्क हम करंटली करने वाले हैं वो सभी सेंटेंस मेकिंग में हम लेट्स का यूज़ करते हैं। तो let's sing and play chapter का नेम हुआ हमारा। अबाउट the chapter. तो चैप्टर की अबाउटनेस क्या है वो हम समझेंगे। This poem shows the ground sorry the garden times of our childhood. Let's read and enjoy. तो ये चैप्टर हमें क्या बताता है कि जो बच्चे, जो पिक्चर बनी हुई है, जो आपने बुक में देखी हो, देख रखी, देख रही होगी सभी लोगों को, जो पिक्चर बन रही है उसमें गार्डन की इमेज है और ट्री बना हुआ है, बहुत सारे बच्चे उसके राउंड राउंड घूम रहे हैं। तो ये हमारे बचपन की जो गेम होते हैं उसके, उसको दर्शाता, दर्शाती हुई पिक्चर बनी हुई है यहाँ पर। ओके, तो लेट्स रीड एंड एंजॉय. तो हम इसे पढ़ेंगे और एंजॉय करेंगे। ओके, सभी लोग इस, इस तरीके से गार्डन में जाकर खेलते हैं ना, आप सभी लोग प्लेइंग करते हैं ना, तो आपको यही सब इस चैप्टर में और इस पोएम में बताया गया है। ओके, तो now start. Every little boy is playing, every little girl is singing. It's a happy happy day. Let us sing and let us play. Every girl and every boy is full of fun and full of joy. They jump and play around the tree. They sing and dance around the tree and they say it's a happy happy day. Let us sing and let us play. Okay, तो ये चैप्टर जो पोएम है वो हमें सिंगिंग के थ्रू रीड करनी है। तो आप सभी इसका मीनिंग समझेंगे। अब लाइन वाइज लाइन हम इसका मीनिंग समझेंगे। फर्स्ट हम रीड कर चुके हैं, अब हम मीनिंग समझेंगे। ओके, तो फर्स्ट लाइन है every little boy is playing. तो जो सभी छोटे छोटे बच्चे हैं जो पिक्चर में देखे हैं, जो बॉय हैं वो प्लेइंग यानी खेल रहे हैं। और every little girl is singing, तो जो छोटी छोटी लड़कियां हैं सभी की सभी क्या कर रही हैं, बोल रही हैं। सेइंग यानी बोलना। Okay, it's a happy happy day, तो ये है बहुत ही खुशी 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 वाला दिन है। हैप्पी मीन्स खुश। ओके, तो यह बहुत ही खुशी खुशी वाला दिन है, जैसा कि आपको पिक्चर में दिख रहा है। Let's us sing and let's us play, तो हम गाते हैं, चलो हम गाते हैं, चलो हम खेलते हैं, ये ये सभी इसको बच्चे बोल रहे हैं। Every girl and every boy is full of fun, तो जो सभी लड़कियां हैं और सभी जो लड़के हैं, बॉय हैं, is full of fun, पूरी तरीके से मज़े में हैं। फन मीन्स मज़े में हैं। Okay, and full of joy, तो बहुत ही जॉयफुल फील कर रहे हैं, बहुत ही एंजॉय कर रहे हैं वो लोग। दे जंप एंड प्ले, वो जंप कर रहे हैं। जंप मीनिंग क्या होता है, कूदना। And play around the tree, तो जो ट्री है उसके अराउंड चारों ओर घूम घूम कर जंप एंड प्ले कर रहे हैं। Okay, they sing and dance around the tree, तो वे सभी क्या कर रहे हैं, गाना गा रहे हैं एंड डांस कर रहे हैं। जो ट्री बना हुआ है उसके चारों ओर अराउंड घूम घूम कर गाना गा रहे हैं एंड प्ले कर रहे हैं। तो क्या है इसका meaning, they sing and dance around the tree, जो ट्री है उसके चारों ओर गोल गोल घूम कर डांस एंड सिंग कर रहे हैं। ओके, एंड नेक्स्ट उस पर आएंगे। नेक्स्ट लाइन है and say it's a happy happy day, तो और वो क्या कहते जा रहे हैं, क्या बोल रहे हैं वो सभी कि यह बहुत ही खुशी वाला दिन है। This is a happy day, it's a happy happy day, यह बहुत ही खुशी वाला दिन है। Let's us sing and let's us play, तो हम सभी चलो गाते हैं और खेलते हैं, चलो हम गाते हैं और खेलते हैं। जैसे कि आप सभी लोग ग्राउंड्स में खेलने के लिए जाते होंगे, गार्डन वगैरह में अपने पेरेंट्स के साथ, अपने अपने फ्रेंड्स के साथ, तो आप सभी भी खेलते हैं ना ट्री के अराउंड अराउंड घूमकर, चारों तरफ घूमकर एंड सिंगिंग भी करते हैं। तो वो सभी ये पिक्चर में, ये पोएम में आप सभी को समझ में आ गया होगा। ओके।
नेक्स्ट हम एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। ओके ओके स्टूडेंट्स, तो जो ऊपर वर्ड वाइज दिया हुआ है उस पर देखेंगे हम। पहला क्या है? फ़न। फ़न का मीनिंग क्या होगा? फ़न, फ़न मीन्स होता है बहुत ही मज़े में होना, मज़ा, मज़ा यानी फ़न। ओके, इसको इंग्लिश में क्या एक और वर्ड जो दिया हुआ है उन्होंने सिनोनिम्स दिए हुए हैं इनके, तो इसका फ़न का क्या है? एम्यूज़मेंट। ओके, और अराउंड का मीनिंग दिया है इन्होंने वन एवरी साइड। अराउंड यानी हमारे चारों तरफ का जो एरिया होता है उसे अराउंड कहते हैं। Full of joy, full of pleasure मतलब बहुत ही खुशनुमा। जॉय का मीनिंग क्या होता है? खुशनुमा एहसास होना, ठीक है, तो फुल ऑफ जॉय, तो फुल ऑफ प्लीज़र भी इसको इंग्लिश में बोलेंगे। एवरी, एवरी का मीन्स होता है सभी के सभी, all the number of a set, तो सभी के सभी को क्या बोलेंगे? एवरी। ओके, तो ये वर्ड्स हो गए, वर्ड, वर्ड वाइज हो गया। नेक्स्ट नीचे है एक्सरसाइज, एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे हम सभी। तो ए नंबर पर है choose the, sorry, choose and write the correct options. तो जो आ, हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से करेक्ट वाला ऑप्शन पर हमें टिक करना है यहाँ पर एंड ऊपर राइट करना है। ओके, तो जो मैंने टिक कर दिए हैं आप सभी टिक करें और राइट करें अपनी फेयर बुक, फेयर नोटबुक में। Okay, little boy is dancing, swimming, clapping. तो जो हमारी पोयम है उसमें डांसिंग वर्ड है, तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा डांसिंग। ओके, सेकंड है they play around the tree. आप सभी ने देखा जैसा कि पिक्चर में बताया गया था, सभी बच्चे किसके अराउंड घूम रहे हैं, किसके चारों ओर घूम रहे हैं, तो वो ट्री के। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? बी नंबर का बी ऑप्शन करेक्ट हुआ, ट्री। ठीक है, थर्ड नंबर पर है it is a happy day. तो हमने जो पोयम पढ़ी है उसमें आ, कई बार यूज़ हुआ है it is a happy happy day. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ए वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हुआ, तो उस पर हैप्पी पर टिक कर देंगे। फोर्थ नंबर का है every boy is full of fun. तो every boy is is full of fun, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ? फन। ए वाले पे हम टिक कर देंगे। ओके, Okay students, B B option पर आएंगे हम। अब बी बी पर क्या दिया हुआ है? कंप्लीट the sentence. तो जो हमें सेंटेंस दिए हैं उन्हें कंप्लीट करना है। जो ब्लैंक्स हैं उनमें हमें जो ऑप्शन ऊपर दिए हुए हैं, वर्ड्स जो दिए हुए हैं, उन्हें फिलअप करना है। तो फर्स्ट वाला है every little boy is playing, तो इसमें प्लेइंग आएगा। मैंने फिल किया है, आप सभी भी फिल कर लेंगे। सेकंड वाला है it's a play happy day, ठीक है, it's a happy happy day, तो इसमें सेकंड वाले में क्या आएगा? Happy. It's a happy happy day. Third number का है let's us sing and let's us play, तो चलो हम गाते हैं और खेलते हैं, ठीक है। Let's us sing and let's us play, तो इसमें सिंग आ जाएगा, सिंग को फिल कर देंगे। ओके, फोर्थ नंबर का है they jump and playing around the tree, they jump and play around the tree, तो इसमें क्या फिल करेंगे हम? जंप। ओके, आप सभी ये फिल कर लें। सी नंबर पर है give the rhyming words for the following. तो राइमिंग मीनिंग मीन्स क्या होता है कि जैसे कि कोई भी वर्ड है उसका जैसे हम बोलते हैं वैसा का वैसा साउंड आना चाहिए। जैसे कि प्ले है तो उसका राइमिंग वर्ड वैसा का वैसा हम सेइंग बोल देंगे, playing saying, day play, joy boy. तो ये एक जैसे वर्ड है ना, एक जैसे साउंड आ रहा है, तो ऐसे वर्ड को हम राइमिंग वर्ड्स बोलते हैं। तो प्लेइंग का सेइंग, डे का प्ले, जॉय का बॉय, प्ले का से, बॉय का जॉय। जॉय का बॉय लिखा था इसलिए हमने बॉय का जॉय कर दिया। ओके, तो ये राइमिंग वर्ड्स हो गए हैं। डी डी नंबर पर आएंगे आगे, make words by adding a letter to them, once one is done for you. तो यहाँ पर एक लेटर लिखना है हमें और उसको वर्ड में चेंज करना है, मतलब वन लेटर से किसी भी अल्फ़ाबेट के वन लेटर या टू लेटर से हमें एक वर्ड बनाना है। तो जैसे फर्स्ट दिया है हमें वेरी दिया हुआ था, उसमें ई जो, जोड़ा तो उसमें एवरी बन गया। ओके, ऐसे ही मैंने फिल कर रखा है। जब ओ you N D आउंड में हम ए आर जोड़ देंगे तो अराउंड हो जाएगा। वैसे ही जो सेकंड नंबर का है ए एन दिया हुआ है उसमें डी जोड़ देंगे तो एंड हो जाएगा। टी एच ई दा दिया हुआ है इसमें बाय और जोड़ देंगे तो दी हो जाएगा। एस I N सिन दिया हुआ है इसमें जी और कर देंगे तो सिंग हो जाएगा। और it it में एस जोड़ेंगे तो इट्स हो जाएगा। जो एस एस ट्रॉफी वाला एस जोड़ दिया है मैंने उसका मतलब होता है इसका इसकी। ओके, तो एस एस ट्रॉफी का यूज़ क्या होता है? का की के लिए यूज़ होता है।
तो यहाँ पर इट्स हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पर आएंगे हम। ये पिक्चर्स बनी हुई हैं, आप सभी को दिख रही होंगी। तो इसमें क्या करना है हम देखेंगे। Locate the picture and write the action words. तो जो पिक्चर दी हैं उसमें क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जो बच्चे हैं उसको हमें फिलअप करना है। तो फर्स्ट जो दिया है action words are called verbs, तो हमें वर्ब्स में लिखना है, ठीक है। तो जो फर्स्ट दिया है उसमें क्या है, अतीशा इज़ राइटिंग। तो उसमें पिक्चर में दिख रही है जो अतीशा है, जो गर्ल है, उसका नाम अतीशा दिया हुआ है। तो वो क्या कर रही है, राइटिंग कर रही है, लिख रही है। राइटिंग मीन्स क्या होता है, लिखना। ओके, सेकंड क्या है, रोहन इज़ प्लेइंग। तो वो अपने टॉयज से खेल रहा है। जो रोहन है वो अपने टॉयज से खेल रहा है। तो प्लेइंग मीन्स होता है खेलना। Rohan is playing. Next है निखिल इज़ जंपिंग। तो आप सभी को देख दिख रहा होगा जो पिक्चर है उसमें बच्चा कूद रहा है, उसका नाम इसमें निखिल है। तो निखिल इज़ जंपिंग, निखिल कूद रहा है। सोनी इज़ डांसिंग, जो वाइट ड्रेस वाली गर्ल है वो डांस कर रही है, तो उसका इसमें आ जाएगा, फिल कर देंगे हम dancing, Soni is dancing. Sparsh is swimming, जो स्विमिंग कर रहा है बच्चा उसमें आप सभी को दिख रहा होगा पिक्चर में, तो इसमें स्विमिंग फिल कर देंगे। नेक्स्ट है द डॉग इज़ सिटिंग, तो कुत्ता जो है डॉग बैठा हुआ है, तो उसमें हम सिटिंग फिल कर देंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है, फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है। आप सभी ये अपने फेयर बुक में नोट कर लें एंड लर्न कर लें। Okay, thank you for listening.